नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। तो पहले ही बता दें हैं, ये वीडियो जो है वो लंबा हो सकता है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि ये stationary wave का इक्वेशन है। पहले हम लोगों ने जो इससे पहला वीडियो था, इससे जो पिछला वीडियो था, उसमें हम लोगों ने stationary wave देखा था। stationary wave होता क्या है, उसके बाद stationary wave बनता कैसे है, फॉर्मेशन ऑफ stationary wave और कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स या प्रॉपर्टीज़ stationary wave के, ठीक है। और उसी में आगे हम लोगों ने, मतलब उसी बीच में हम लोगों ने कहा था कि stationary wave जो है वो वेव जैसा कोई कैरेक्टर इसमें दिख ही नहीं रहा है, तो इसको हम लोग वेव क्यों बोलेंगे। तो वहाँ वही चीज़ यहाँ पे लिख दिया गया है। अगर आपको जो है वो अगर बाद में देखने का मौका मिले तो अगर आप देखें तो याद आ जाए कि जैसे यहाँ पे लिख दिया गया है, stationary wave are not waves in the true sense of the term. Stationary wave मतलब एक असल मायने में जो है वो वेव उसको हम लोग नहीं बोल सकते। उसके बदले हम लोग क्या बोल सकते हैं, हार्मोनिक वाइब्रेशन या मोड्स बोल सकते हैं, जिस, जिसके कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ हम लोगों ने 8-9 कैरेक्टरिस्टिक्स शायद जो हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा हुआ था, तो उस कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ उस चीज़ को, stationary waves को या वो भी, जो भी चीज़ हो रहा था उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, हार्मोनिक वाइब्रेशन या मोड। तो जो फॉर्मेशन हुआ था उसी तरह से, अ, हम लोग को पता है waves क्या होता है, ट्रांसवर्स वेव और, अ, लॉन्गिट्यूडनल waves होता है। तो जैसे वो, अ, ट्रांसवर्स waves बनता है वैसे ही लॉन्गिट्यूडनल waves, stationary waves के बारे में बात कर रहे हैं। तो जैसे वो ट्रांसवर्स वाला वैसे ही लॉन्गिट्यूडनल वाला, ठीक है। तो जो चीज़ हम लोगों ने, अ, पिछले वीडियो में देखा, जैसे फॉर्मेशन देखा जिसमें नोड्स, फिर Antinode, ये सारा पॉइंट आया था, स्ट्रेन, ये सारा चीज़ जो पॉइंट वहाँ पे आया था जो बताया गया था, या फिर जो डिस्टेंस होता है लैम्डा बाई टू या फिर लैम्डा बाई फोर, ये सारा चीज़ अब हम लोग क्या करेंगे, मैथमेटिकली देख ले-, देखेंगे, या फिर आप बोल सकते हैं एक तरह का analytical method या mathematical method है जो कि stationary wave का इक्वेशन जिससे हम लोग क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। तो एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है stationary wave का इक्वेशन लिखने के लिए, या फिर बोल सकते हैं कि mathematical एक्सप्रेशन लिखने के लिए, ठीक है, या analytical method या कुछ भी ऐस, इस तरह से जो stationary wave के इक्वेशन के बारे में बात करें तो आप इस चीज़ को लिख सकते हैं। और क्वेश्चन में जितना पूछा जाए उतना ही लिखिएगा। अगर पूछेगा stationary wave क्या होता है तो बोल दीजिएगा, अ, कैसे क्या होता है, फिर कैसे बनता है वो भी लिख सकते हैं आप, कैसे बनता है आप लोगों को पता हो चुका है। दो, अ, दो waves है, दोनों क्या है, अ, दोनों का जितना amplitude है, फ्रीक्वेंसी है, ये सारा चीज़ सेम होता है, लेकिन दोनों एक दूसरे के अपोजिट direction में क्या होता है, अ, जब waves एक दूसरे के अपोजिट direction में जब मान लीजिए ट्रैवल कर रहा है तो जो superimposition होगा और superposition के बाद जो रिजल्टेंट वेव बनेगा वो stationary टाइप का दिखता है, इसीलिए इसको stationary wave बोलते हैं।
ठीक है। तो उसी तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको बना बता सकते हैं, फिर बना भी बना के भी दिखा सकते हैं कैसे बनता है। फिर एक तरह से ये वेव, फिर एक तरह से इस तरह से वेव, फिर दोनों का सुपर पोजीशन रिजल्टेंट वेव, फिर कितने फेज पे या फिर कितने टाइम के बाद कैसा होता है, वो सारा चीज़ तो हम लोगों ने देख लिया था। अब वही चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, मैथमेटिकली देखेंगे। और हम लोगों ने जो सिस्टम लिया था वो तो हम लोगों ने कहा था या फिर आपके सिलेबस में लिखा हुआ है लीनियर Bounded medium, ठीक है। तो वही चीज़ हम लोग उसी के हिसाब से चल रहे हैं क्योंकि सिलेबस के हिसाब से चल रहे हैं, तो वही चीज़ सब कुछ वही है। आपको बस क्या करना है, क्वेश्चन देखना है और क्वेश्चन में जो पूछा जाएगा वही लिखना है। नोट्स और Antinode निकालने के लिए बोलेगा तो वो भी आपको बता देना है कि नोट्स या Antinode जो है वो कौन कौन से पोजीशन पे होता है, वो भी आपको दिखा देना है। अगर वेलोसिटी, एक्सेलरेशन ये सारा चीज़ पूछता है वो भी आप निकाल सकते हैं। उसके बाद आपको सिर्फ पूछेगा Stationary waves का इक्वेशन लिखने के लिए, तो आप लिख के स्ट्रेन निकाल के छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो आपको पूछेगा बस उतना ही तक लिखना है। प्रॉपर्टीज़ या कैरेक्टरिस्टिक्स पूछेगा तो लिखिए, नहीं पूछेगा तो भी एक दो आप जो है वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, वही जो हम लोगों का जो किसी भी डिराइवेशन का वो होता है, शुरुआत होता है। पहले हम लोगों ने क्या किया, दो इक्वेशन मानेंगे, एक इंसिडेंट वेव का इक्वेशन और दो दूसरा रिफ्लेक्टेड वेव का इक्वेशन, क्योंकि हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है, एक इधर से जाएगा दूसरा इधर से आएगा, तभी तो सुपर इम्पोज करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि हम लोगों जो पहला केस अभी ले रहे हैं, जो पहला केस अभी हम लेंगे वो लेंगे फ्री एंड का, ठीक है। फ्री एंड का यानी कि फ्री एंड किसको बोल रहे हैं, जैसे ये कोई ये कोई रस्सी है, ठीक है, ये कोई रस्सी है, कोई स्ट्रिंग है, कोई रस्सी है जिसमें क्या किया waves आया, तो ये क्या किया ऐसे जो है वो क्या कर दिया, वेव जो है वो ऐसे मतलब मान लीजिए ट्रैवल कर रहा है। तो इसका जो ये एंड होता है, ये जो छोर है, इसको हम लोगों ने फ्री रखा है, ये मूव कर सकता है, ठीक है, ये मूव कर सकता है, इसको हम लोगों ने बांधा नहीं है, फिक्स नहीं किया है। इस एंड को हम लोगों ने क्या किया है, फिक्स नहीं किया है, इसको फ्री छोड़ दिया है, ठीक है, फ्री छोड़ दिया है। और दूसरा केस लेंगे जब इसको हम लोग क्या कर देंगे, इसका एंड को किसी एक पॉइंट पे फिक्स कर देंगे, ठीक है। तो पहला केस हम लोग जो है वो ले रहे हैं जिसमें एंड फ्री है, और दूसरा केस हम लोग लेंगे जिसमें एंड फिक्स रहेगा। तो आज हम लोग इस वीडियो में सिर्फ एक ही चीज़ के बारे में बात करेंगे जिसमें फ्री एंड है या फ्री बाउंड्री के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जो रिफ्लेक्टेड वेव होता है, रिफ्लेक्टेड वेव जो वापस आता है, टकरा के वापस आएगा, जो जो इंसिडेंट वेव होता है वो आगे जाएगा, फिर वहाँ से रिफ्लेक्टेड वेव वापस आएगा, ठीक है। तो रिफ्लेक्टेड वेव जो होगा वो रिफ्लेक्टेड वेव का इक्वेशन जो लिखेंगे तो फ्री एंड के लिए, फ्री एंड के लिए जो लिखेंगे, फ्री एंड के लिए वो पॉजिटिव में लिखेंगे, और जो फिक्स एंड होगा, जो बाउंड्री फिक्स कर दिया जाएगा, और उसके बाद जो रिफ्लेक्टेड वेव होगा उसका हम लोग निगेटिव में लिखेंगे, ठीक है। क्योंकि आप लोगों को पता है, जैसे आप अब देख ही लेते हैं यहाँ पे जो लिखा हुआ है, तो पहले हम लोगों ने क्या किया, एक इक्वेशन लिया इंसिडेंट वेव का इक्वेशन, जिसको हम लोगों ने कहा y one is equal to A sine two pi by lambda V T minus x. अब ये चीज़ें बहुत ही सिंपल हो जाएगा, ये क्लास ट्वेल्थ में भी आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। अभी थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, ये एकदम क्लियर हो जाएगा, ये इक्वेशन ही आपको याद आ जाएगा, ठीक है।
जहाँ पे ए क्या है amplitude है, वी क्या है वेलोसिटी है, और ये क्या है लेमदा है, उसके बाद टी क्या है टाइम है, ठीक है, और एक्स क्या है पोजीशन या फिर आप लोगों का जो है वो डिस्टेंस, ठीक है। एक्स क्या है पोजीशन या फिर डिस्टेंस, नहीं लिखा हुआ है तो लिख लीजिएगा, या फिर जो PDF मिलेगा उसमें आ, देख लेते हैं, अगर लिखने का टाइम मिले तो आप लोगों को सही करके दे दिया जाएगा, ठीक है। तो जो छूटा हुआ है वो PDF में जब वीडियो के अपलोड होने के एक दिन बाद जो PDF मिलता है उसमें कुछ कुछ अगर छूटा होता है तो वो कोशिश किया जाता है कि उसमें लिख के उसके बाद अपलोड किया जाए, फिर से PDF बना के फिर से अपलोड करना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जब waves स्ट्राइक करेगा बाउंड्री के साथ तो आ, क्या करेगा, रिफ्लेक्टेड करेगा और प्रोपेगेट करेगा निगेटिव एक्स direction में। मतलब कि ये जो इंसिडेंट वेव है वो एक्स direction में प्रोपेगेट कर रहा है, तो जो रिफ्लेक्टेड वेव होगा वो वापस आएगा इस तरह से, क्या करेगा निगेटिव एक्स direction में। अगर ये एक्स direction में जा रहा है तो ये निगेटिव एक्स direction में आने लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग के पास एक इक्वेशन आएगा रिफ्लेक्टेड वेव का। तो the equation of reflected wave is same equation, वही इक्वेशन, ठीक है, वही इक्वेशन है। अगर आप लोग इसको मिला के देख लें, ठीक है, इसको आप लोग मिला के लिख लें तो A sine two pi by lambda V T minus X, A sine two pi by lambda V T plus X. बस यहाँ से क्या हुआ है, प्लस आया है और यहाँ पे प्लस माइनस है, मतलब कि अभी हम लोगों ने कोई एंड फ्री या फिर फिक्स नहीं किया है, ठीक है, ना तो एंड फ्री किया है ना तो एंड फिक्स किया है, इसीलिए प्लस माइनस दोनों लिखा हुआ है। अब हम लोग क्या करेंगे, फ्री एंड को कंसीडर कर लेंगे या फिर बाउंड्री का जो है वो फ्री बाउंड्री को हम लोग कंसीडर कर लेंगे, तो पॉजिटिव वाला ले लेंगे इसका, और अगर हम लोग रिजिड बाउंड्री या फिक्स एंड को बारे में बात करेंगे तो निगेटिव लेंगे। तो पहला केस हम लोग क्या ले रहे हैं, स्ट्रिंग फ्री, यानी कि जो बाउंड्री ऑफ the medium है वो क्या है, फ्री है। सिंपल सा बात है, आ, मतलब कि यहाँ इक्वेशन का वेव भी बना दिया गया है ऐसे टाइप का कुछ, ठीक है, इसको आप बनाना चाहे तो बना सकते हैं, ऐसे टाइप का है। उसके बाद आप नोड्स, Antinode का पॉइंट जो होता है वो आप दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो जो भी पॉइंट्स है वो नोड है, ये नोड है, नोड है, ये हमारे पास Antinode है, ये वाला जो पॉइंट है वो Antinode है, जहाँ पे क्या होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, amplitude मैक्सिमम होता है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आप लिख लीजिएगा, ठीक है। Antinode, ठीक है, ये हो गया Antinode, ए ए ए से Antinode डिनोट किया हुआ था और एन से नोड को डिनोट किया हुआ था, वो सारी चीज़ आप लिख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, तो इस केस में, इस केस में the displacement due to the reflected wave is given by, जो वेव इक्वेशन है सिंपली वही चीज़ है, कंफ्यूज नहीं होना है। अगर कुछ कुछ अलग चीज़ लिख देता है आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको इक्वेशन पे ध्यान देना है कि इक्वेशन बदला है या नहीं बदला हुआ है। इक्वेशन नहीं बदला हुआ है मतलब वही चीज़ लिखा हुआ है। आप डिस्प्लेसमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, कुछ कहीं पर डिस्प्लेसमेंट लिखा हो सकता है, कहीं पर डायरेक्ट वेव लिख के जो है वो बता सकता है। तो देखिए, तो हम लोगों ने क्या किया, दूसरा हम लोग हम लोगों के पास है रिफ्लेक्टेड और यहाँ पे प्लस साइन, ठीक है, क्योंकि हम लोगों के पास जो फ्री एंड से वापस आने वाला जो रिफ्लेक्टेड वेव है वो है हमारे पास क्या, प्लस में, तो पॉजिटिव वाला जो है वो इक्वेशन है हम लोगों ने ले लिया है। अब क्या करेंगे, दोनों जो waves का जो रिजल्टेंट वेव है उसको हम लोग कैसे दिखा सकते हैं। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल हम लोगों ने पढ़ा हुआ है। तो एक हम लोगों को पता है, देखिए एक वेव से पे दूसरा वेव जो है वो मिलने के बाद ही हम लोगों के पास जो रिजल्टेंट वेव है वो बनता है। तो दोनों रिजल्टेंट वेव का यानी कि वाई वन एक हमारे पास इंसिडेंट वेव है और दूसरा है हमारे पास वाई टू रिफ्लेक्टेड वेव। तो इन दोनों का सुपरपोजिशन से जो रिजल्टेंट वेव बनेगा वही हमारा जो है क्या होगा, स्टेशनरी बाद में बन के आएगा, ठीक है। तो दोनों को क्या करेंगे, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल के मुताबिक दोनों को क्या करेंगे, डायरेक्ट प्लस कर देंगे। जो एल्जेब्रिक सम है वही होता है उसके उसके हिसाब से। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल हम लोगों ने देखा हुआ है। तो जो रिजल्टेंट होगा वाई रिजल्टेंट, ठीक है, अगर आपको कन्फ्यूजन होगा तो वाई के जगह पे आप वाई रिजल्टेंट लिख सकते हैं कि दोनों वेव मिल के जो बना रहा है वो ये है, ठीक है। तो y is equal to Y one plus Y two हो चुका है। आगे बढ़ते हैं तो वाई वन का इक्वेशन हम लोगों ने लिख दिया, वाई टू का इक्वेशन लिख दिया जो ऊपर से आया हुआ इक्वेशन वन और इक्वेशन टू से। आगे बढ़ेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से ए और यहाँ से ए दोनों को कॉमन निकाल के लिख दिए। फिर जो इक्वेशन था ये यहाँ पे आ चुका है, ये इक्वेशन था ये यहाँ पे आ चुका है विदाउट ए, क्योंकि ए जो है वो दोनों में से कॉमन निकाल लिया गया। अब यहाँ पे ध्यान देने वाला बात यह है कि यहाँ पे हम लोग लगाएंगे ट्रिगोनोमेट्रिक रिलेशन। बस यही पार्ट आपको जो है वो याद रखना है। उसके बाद आगे बढ़िएगा धीरे धीरे, ट्वेल्थ क्लास का चीज़ आ जाएगा फिर बीच में, तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक फॉर्मूला लगाएंगे ट्रिगोनोमेट्री का फॉर्मूला, जिसमें क्या करेंगे, देखिए इस चीज़ को साइन और इस चीज़ को ए मानेंगे, ये तो साइन है ही और ये पूरे चीज़ को ए मान लेंगे। फिर यहाँ पे साइन तो है ही और इस पूरे चीज़ को बी मान लेंगे। तो sine A plus sine B का फॉर्मूला लगाएंगे। तो sine A plus sine B क्या होता है, sine A plus sine B is equal to क्या होता है, two sine A plus B divided by two into cos A minus B divided by two. ये होता है हमारे पास साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला। तो साइन ए प्लस बी का formula two sine A plus B by two और into cos A by A minus B by two. तो ये फॉर्मूला को यूज़ करेंगे और उसके बाद हम लोगों को जो मिलेगा वो लिखेंगे। तो अब ये फॉर्मूला को यूज़ करेंगे तो कैसे लिखा गया है उसको देख लीजिए। देखिए ए जो लिखा गया है वो ए तो ऐसे ही लिखा गया है यहाँ पे, टू तो फॉर्मूला से आ चुका है, ठीक है, टू जो है वो फॉर्मूला से आ चुका है। उसके बाद साइन फॉर्मूला से आ चुका है। अब ये क्या कह रहा है, ए प्लस बी, यानी इस चीज़ को ए माने हैं और इस चीज़ को बी माने हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, इस चीज़ को बी माना हुआ है, इस चीज़ को ए माना हुआ है, तो ए के जगह पे ये लिख दिया, बी के जगह पे ये लिख दिया और बीच में प्लस साइन है तो ये प्लस साइन यहाँ से फॉर्मूला से आया। फिर इस ए को हम लोगों ने यहाँ पे लिखा, इस बी को हम लोगों ने यहाँ पे लिखा और ये जो निगेटिव साइन है ये निगेटिव साइन हमारे पास कहाँ से आया, फॉर्मूला से आया। समझ गए, ये divided by two divided by two ये फॉर्मूला से आ रहा है।
अब आगे बढ़ेंगे। सिंपल सा कैलकुलेशन है, इसमें कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ना फिर आपको समझने में कोई दिक्कत होना चाहिए, क्योंकि बहुत सिंपल सा इक्वेशन है और सिंपल सा डिफ्रेंसिएशन भी हम लोग करने पड़े, बहुत ही बेसिक है, इसमें कोई झमेला नहीं है। अब इस कैलकुलेशन को आगे बढ़ाएंगे तो कैलकुलेशन आगे बढ़ेगा कैसे। अब यहाँ पे देखिए ए तो हमारे पास बाहर पहले से है, टू साइन है। अब इसको आप चाहे, अब यहाँ पे देखिए, अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे इसको सॉल्व करना चाहते हैं आगे। तो इसके लिए एक आपके पास आइडिया होना चाहिए कि कैसे या, या फिर आप जो है वो इसको आगे कैसे बढ़ाने का आपके पास क्या ऑप्शन रहता है। तो देखिए two pi by lambda, two pi by lambda दोनों में से आप कॉमन निकाल सकते हैं। उसके बाद वी टी और प्लस वी टी हो जाएगा और माइनस एक्स प्लस एक्स हो जाएगा, तो माइनस एक्स प्लस एक्स कट जाएगा और V T plus V T two V T हो जाएगा। आप इस तरह से भी कर सकते हैं, सेम ठीक उसी तरह यहाँ पे भी वही कर सकते हैं, two pi by lambda common लेके जो है वो आगे बढ़ा सकते हैं। और हम लोगों ने क्या किया हुआ है आपके आसानी के लिए, या फिर जो आपको जो सॉल्यूशन किया गया है, ये जो सॉल्यूशन किया गया है इससे आगे का जो स्टेप है या ये जो स्टेप हम लोगों ने लिया है यहाँ से यहाँ तक का स्टेप, वो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, उसी फोटो को आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और यहाँ से यहाँ तक का स्टेप आप खुद लिख सकते हैं, देख सकते हैं, और चाहे तो कॉपी में लिखिए या फिर उसको छोड़ दीजिए, बस समझ के रखिए। तो हम लोगों ने क्या किया, two pi lambda by two pi by lambda into V T कर दिया और माइनस टू पाई एक्स ये यहाँ से ये इंटू इसके साथ मतलब आ, क्या किया क्या गया है, इसके साथ ये इंटू कर दिया, इसके साथ ये इंटू कर दिया, प्लस का साइन आ चुका है, इसके साथ ये इंटू, इसके साथ ये इंटू, ठीक है। उसके बाद सेम इसी तरह ये हो चुका है एक, उसके बाद ये हो चुका है इसके साथ इंटू, ये हो चुका है एक और ये हो चुका है इसके साथ इंटू। तो ध्यान रखने वाला बात यह है हमारे पास कि ये सेम उसी तरह माइनस एक्स वाला प्लस एक्स वाला कट चुका है, माइनस यहाँ पे जो है वो प्लस वी टी और माइनस वी टी कटेगा, इसमें एक्स वाला कटेगा, इसमें टी वाला कट जाएगा। तो जो बचेगा हमारे पास उसको हम लोगों ने लिखा, बचा क्या हमारे पास ये। और अच्छा इसमें देखिए यहाँ पे बचेगा हमारे पास cos minus two pi x by two, sorry two तो कट जाएगा, लेमदा बचेगा, ठीक है। तो हमारे पास ये बचेगा cos minus two pi x by lambda, क्योंकि ये कट चुका है, ये कट चुका है, और एक यहाँ से अगर आप टू भी यहाँ से आप निकाल दीजिएगा, टू निकाल दीजिएगा अपने पास, तो ये कट जाएगा और एक टू तो यहाँ पे रहेगा ही इसके साथ, ठीक है। तो एक टू बस निकलेगा, टू टू जा फोर, तो फोर से नीचे टू है तो टू से टू कटेगा, तो एक टू तो कैसे भी रहने वाला है, आप चाहे कोई भी मेथड से कीजिए, एक टू तो आपके पास रहने वाला है। तो माइनस टू और पाई एक्स बाई लेमदा बचेगा, नीचे का टू कट चुका है तो नीचे हमारे पास लेमदा बचेगा। तो ये माइनस है, cos minus two pi x by lambda बचेगा। तो हम लोगों ने लिखा cos plus two x two pi x by lambda. अब ये लिखा कैसे गया, तो आप लोगों को पता होगा cos minus theta is equal to होता है कॉस थीटा।
Cos minus theta is equal to होता है कॉस थीटा। तो कॉस के बाद माइनस के बाद थीटा के जगह पे जो भी चीज़ है उसको हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं पॉजिटिव के साइन में कॉस थीटा के रूप में, ठीक है। तो वो फॉर्मूला के हिसाब से उसको भी यूज़ कर दिया गया। PDF जो मिलेगा उसको आप यहाँ पे लिख देंगे क्या क्या लिया गया है, क्या किया गया है, ठीक है। तो ये हमारे पास आ चुका है। इसको अगर हम लोग सॉल्व किए तो सॉल्व करने के बाद हमारे पास क्या आया, two A two A sine, ठीक है। उसके बाद इसमें से एक कट गया, बचेगा सिर्फ एक वाला, ठीक है। एक तो कट चुका है क्योंकि यहाँ नीचे में टू है तो एक ऊपर वाला टू जो है वो काट देगा, बचेगा एक। तो two pi V T by lambda into cos two pi x by lambda, same उसी की तरह यहाँ पे भी होगा, ठीक है। अब इसी को हम लोग कॉस वाले को यहाँ पे लिख दिया, साइन वाला को यहाँ पे लिख दिया, कुछ नहीं किया गया, और इसी को इक्वेशन नंबर फोर मान लिया गया है। अब इस इक्वेशन फोर को ही देखिए, यहाँ पे सब कुछ आपका जो है वो रखा हुआ है, यहीं से सब कुछ शुरुआत होगा, नोड्स का, Antinode का, टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज, पोजीशन के रिस्पेक्ट में चेंज, स्ट्रेन, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, सारा कुछ आपको यहाँ से शुरुआत होगा। यही है हमारे पास Stationary wave का equation. This is the equation of a stationary wave. Y is equal to two A cos two pi by sorry y is equal to two A cos two pi x by lambda into sine two pi V T by lambda. ये हमारे पास है Stationary wave का इक्वेशन। और इसी चीज़ को आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में कैसे पढ़ा हुआ था, तो देखिए कैसे पढ़ा हुआ था। अब देखिए कैसे आ जाता है आपके पास, वही चीज़ आ जाएगा जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा है। Two A cos, two A cos two pi by lambda को क्या मानेंगे, के, टू पाई बाई लेमदा को मानेंगे के, और यहाँ पे आ गया एक्स, तो two A cos x into sine, उसके बाद टू पाई, यहाँ पे देखिए two pi V T by lambda है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, वी बाई लेमदा क्या होता है उसको लिखेंगे, वी बाई लेमदा यानी वेलोसिटी और फ्रीक्वेंसी का जो रिलेशन होता है उसके हिसाब से क्या होता है, देखिए v is equal to होता है एन लेमदा, यानी कि वेलोसिटी इज इक्वल टू होता है frequency into wavelength, frequency into wavelength, velocity is equal to frequency into wavelength होता है। तो इसी चीज़ को अगर हम लेमदा को इधर लेके आए तो v by lambda is equal to क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी एन, एन लिखिए चाहे न्यू लिखिए, फ्रीक्वेंसी को एन से कोई डिनोट करता है, कोई न्यू से करता है, हम लोग न्यू से किए हुए हैं आगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, एन लिखिए चाहे न्यू लिखिए, बता फ्रीक्वेंसी को रहे हैं, वहाँ पे बस लिख देना है कि ये चीज़ फ्रीक्वेंसी के लिए लिखा जा रहा है, तो कोई कंफ्यूजन नहीं बनेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ से क्या आ जाएगा, वी वाई लेमदा के जगह पे क्या आ जाएगा, वी वाई लेमदा के जगह पे क्या आ जाएगा, न्यू आ जाएगा, ठीक है। वी वाई लेमदा के जगह पे क्या आ गया, न्यू आ गया। तो इस चीज़ को अगर हम साइड करके और फिर आगे बढ़ाएं तो देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें। इसको अगर हम लोग करें तो v is equal to, v is equal to क्या था, एन लेमदा, तो v by lambda is equal to हो जाएगा एन, यानी कि इसके जगह पे टू पाई एन और t, two pi N T हो जाएगा इसके जगह पे, ठीक है, टू पाई एन टी हो चुका है। और टू पाई एन या फिर टू पाई न्यू क्या होता है, ओमेगा, ओमेगा बराबर होता है टू पाई न्यू या फिर टू पाई एन, जहाँ पे एन या न्यू क्या है, दोनों फ्रीक्वेंसी है, चाहे एन लिखिए चाहे न्यू लिखिए, तो टू पाई न्यू हो जाएगा। तो टू पाई न्यू के जगह पे हम लोग लिखते हैं ओमेगा, तो ये हो जाएगा ओमेगा टी। तो पूरा इक्वेशन क्या बन गया, y is equal to two A cos two pi x by lambda के जगह पे हम लोगों ने क्या कहा, टू ए कॉस, और ये two pi x by lambda, two pi lambda के जगह पे के और इंटू एक्स हो गया, फिर साइन ओमेगा टी। यही तो इक्वेशन है आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ का। क्लास ट्वेल्थ में यही इक्वेशन तो पढ़ा हुआ था Stationary waves के लिए, जहाँ पे ये वाला चीज़ क्या था, ये amplitude है, ये वाला चीज़ क्या है, टू ए कॉस के एक्स क्या था, amplitude. तो उसी चीज़ को हम लोग लिख ले हैं यहाँ पे amplitude, A is equal to two A cos two pi by x, two pi x by lambda. तो यही चीज़ क्या है हमारे पास, amplitude. और amplitude किसका फंक्शन है, एक्स पे, मतलब एक्स पे डिपेंड कर रहा है, एक्स का फंक्शन है। एक्स क्या है, पोजीशन है या फिर आपका, अ, जो हमारे पास पोजीशन या फिर आप कह सकते हैं इसका डिस्टेंस, ठीक है, पोजीशन या फिर डिस्टेंस। तो यहाँ इस इक्वेशन को देखते हुए हम लोग क्या कह सकते हैं कि या जो, अ, पोजीशन या, अ, ये जो इक्वेशन है, ये जो डिस्प्लेसमेंट है हमारा, ये वाई जो डिस्प्लेसमेंट है या जो वेव इक्वेशन है ये हमारे पास, वो एक्स पे डिपेंड कर रहा है, यानी पोजीशन या फिर, अ, डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा है और टाइम पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो उसी चीज़ को लिखा हुआ है, the resultant displacement depend on, depends on position और डिस्टेंस या टाइम, ठीक है, और टाइम पे डिपेंड कर रहा है। जो amplitude है उस amplitude को हमने लिखा और amplitude जो है वो एक्स, एक्स पे, अ, क्या कर रहा है, डिपेंड कर रहा है, एक्स के हिसाब से सारा कुछ यहाँ पे लिख दिया गया है। तो वेलोसिटी अब निकालेंगे तो कैसे निकालते हैं, वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल कैसे होता है, वेलोसिटी क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट का टाइम के रिस्पेक्ट में डिराइवेशन, डिफ्रेंसिएशन, मतलब कि rate of change of displacement क्या होता है, वेलोसिटी होता है, सिंपल सा है। फिर rate of change of velocity क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है। इतना तो आपका बेसिक है, आपको याद होना चाहिए। और बार बार हम लोगों ने क्लासिकल मैकेनिक्स में भी बहुत बार ऐसा किया हुआ है, या पिछले बार, पिछले हम लोगों ने बहुत बार किया हुआ है, जब सिंपल हार्मोनिक का ये सब सारा चीज़ जो है वो हम लोग कर रहे थे तो उसमें भी हम लोगों ने बार बार किया हुआ है। Rate of change of displacement velocity होता है और rate of change of velocity acceleration होता है। तो सेम उसी चीज़ को हम लोगों ने क्या किया, अप्लाई किया। तो इसको क्या करेंगे, इसको टाइम के साथ में डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, टाइम के साथ में डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, वेलोसिटी मिल जाएगा। टाइम के साथ में डिफ्रेंसिएशन करेंगे वेलोसिटी मिल जाएगा। और जो वेलोसिटी आएगा, जो d square, d d two y by d x square जो आएगा हमारे पास, वो उसको हम लोग क्या करेंगे, सॉरी, तो वेलोसिटी का डिफ्रेंसिएशन, वेलोसिटी जो आएगा हमारे पास d y by d x, d y by d x जो आएगा उसको हम लोग फिर एक बार डिफ्रेंसिएशन करेंगे, यानी डबल डिफ्रेंसिएशन करेंगे, ठीक है। इसका सिंगल डिफ्रेंसिएशन वेलोसिटी देगा और इसका डबल डिफ्रेंशिएशन एक्सेलरेशन देगा। इतना आप लोगों को क्लियर रहना। तो टाइम के साथ में रेस्पेक्ट, टाइम के रेस्पेक्ट में अगर हम लोग क्या करें, डिफ्रेंशिएशन करें, तो इस इक्वेशन को ध्यान से देखिए। टाइम के साथ में अगर हम लोग क्या करें, इस इक्वेशन को टाइम के साथ में d y by d x करें, d y by d x करें तो क्या होगा, two a cos two pi x by lambda, ये एक्स है, इसमें टाइम के साथ अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं, तो सिर्फ टाइम जहाँ पे रहेगा वही चीज़ डिफ्रेंशिएट होगा और बाकी चीज़ कांस्टेंट के रूप में माना जाएगा। तो जैसे का वैसे ही ये वाला चीज़ लिखा जाएगा और सिर्फ ये डिफ्रेंशिएट होगा, तो साइन का हो जाएगा cos two pi v t by lambda, और इसके साथ टी जुड़ा हुआ है तो टी का डिफ्रेंशिएशन टी हो जाएगा, टी का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, तो बचेगा two pi v by lambda. समझ गए? तो वही चीज़ यहाँ पे किया गया है, differentiation with respect to time, d y by d t, two a cos, ये वाला टर्म ऐसे का ऐसे रह गया, साइन का cos two pi v t by lambda आ चुका है, और यहाँ पे ये टी नहीं होगा, ठीक है, ये टी गलत से लिख दिया गया है, PDF में सही कर दिया जाएगा, two pi v by lambda, क्योंकि ये टी तो डिफ्रेंशिएट हो जाएगा तो ये फिर आएगा कहाँ से, ठीक है, टी का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, टाइम के रेस्पेक्ट में ही कर रहे हैं तो। तो ये हमारे पास इक्वेशन बन के आ गया। और इसी चीज़ को अगर हम लोग आगे लिख दें, इसी चीज़ को अगर इसके साथ इंटू कर दें तो फोर ए हो जाएगा, ठीक है, ये टू टू या फोर और four a pi v, t तो है नहीं, ठीक है, टी तो है नहीं, तो यहाँ क्या हो जाएगा four a pi v by lambda, four a pi v by lambda, ये हो चुका है। और ये जैसे का वैसे यहाँ पे लिख दिया गया। इसको हम लोग मान लिए इक्वेशन नंबर सिक्स। ये क्या है हमारे पास, वेलोसिटी, पार्टिकल का वेलोसिटी। अच्छा हाँ, यहाँ पे लिख लीजिएगा आप लोग, ये क्या है, पार्टिकल का वेलोसिटी, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल या पार्टिकल वेलोसिटी आप लिख लीजिएगा। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, आपको यहाँ पे लिख लेना है ताकि आपको याद रहे। एक्सेलरेशन कैसे दे सकते हैं, इस चीज़ को आप डिफ्रेंशिएट करेंगे एक बार और, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, एक्सेलरेशन दे देगा। वो अगर आप कर लेते हैं तो ठीक रहेगा, नहीं भी करते तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में इतना नहीं पूछा जाता, अगर पूछा भी जाएगा तो इस चीज़, इतना चीज़ को तो डिफ्रेंशिएशन कर ही सकते हैं। फिर इसको फिर से टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो ये वाला चीज़ वैसे ही रह जाएगा और ये वाला चीज़ फिर डिफ्रेंशिएट हो जाएगा तो कॉस का माइनस साइन हो जाएगा, बस वही चीज़ है, सिंपल सब कुछ वही आ जाएगा। फोर है, फोर टू जा एट हो जाएगा और कुछ नहीं है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, स्ट्रेन देखेंगे। स्ट्रेन क्यों देखेंगे, क्योंकि हम लोगों ने जो देखा हुआ था, क्या जो कैरेक्टरिस्टिक देखा हुआ था Stationary waves का, उसमें नोड्स और Antinode का एक एक पॉइंट जो है वो नोड्स का होता है और Antinode का पॉइंट्स कुछ होता है। तो नोड्स के केस में, फिर Antinode के केस में हम लोगों ने देखा था कि नोड्स वो पॉइंट होता है जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जीरो होता है लेकिन स्ट्रेन मैक्सिमम होता है, और जो नो Antinode होता है, Antinode में डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है लेकिन स्ट्रेन जीरो होता है, ठीक है।
तो हम लोगों ने इसको क्या किया, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, और वो जो हमारे पास इक्वेशन था डिस्प्लेसमेंट, वो टाइम पे डिपेंड कर रहा है और पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है, एक्स पे डिपेंड कर रहा है। तो टाइम के रिस्पेक्ट में कर दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, पोजीशन के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो सेम उसी इक्वेशन को पोजीशन के साथ में रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्स वाला टर्म डिफ्रेंशिएट होगा और टी वाला टर्म वैसे का वैसे ही रह जाएगा, क्योंकि टी वाला टाइम के साथ में हम लोग यहाँ पे टाइम का कोई डिफ्रेंशिएशन नहीं हो रहा है, टाइम के रिस्पेक्ट में नहीं कर रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं एक्स के रिस्पेक्ट में। तो एक्स वाला ही डिफ्रेंशिएट होगा, तो कॉस का माइनस साइन हो जाएगा और बाकी जैसे जैसे हम लोगों ने किया था वैसे वैसा ही डिफ्रेंशिएशन है। और इस इसी डिफ्रेंशिएशन को टू ए और माइनस यहाँ से आ गया और ये टू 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 फोर मल्टीप्लाई हो गया। उसके बाद पाई बाई लेमदा हो चुका है, पाई बाई लेमदा और टू ए तो यहाँ है ही। उसके बाद साइन, ये माइनस तो बाहर चला गया, ये साइन हो गया और ये यहाँ से आ गया, ठीक है। तो ये हमारे पास स्ट्रेन निकल गया। अब हम लोग ऐसा कोई पोजीशन लेते हैं, ऐसा कोई हमारे पास पोजीशन लेते हैं जहाँ पे मान लीजिए कि साइन वाला जो है वो जीरो है, साइन वाला मतलब साइन वाला जो जो भी हमारे पास है वो जीरो है और कॉस वाला सिंपली क्या है हमारे पास वन या माइनस वन। मतलब कहने का क्या है यहाँ पे, मैक्सिमम amplitude के लिए amplitude क्या है, A is equal to two A cos two pi x by two pi x by lambda. ये amplitude था, पीछे अगर हम लोग देखें तो amplitude ये था, देखिए amplitude ये था, ठीक है, चाहे टू ए कॉस के एक्स लिखिए, के के जगह पे टू पाई बाई लेमदा बस रहता है, इतना आपको याद रखना है। तो टू ए कॉस एक्स क्या है हमारे पास, या two A two pi by two pi x by lambda क्या है हमारे पास, amplitude. अब इस amplitude को मैक्सिमम होने के लिए कॉस का वैल्यू क्या होना पड़ेगा, वन या फिर माइनस वन, तभी तो ये amplitude होगा। क्योंकि देखिए कॉस का वैल्यू अगर यहाँ पे अगर हम लोग वन या माइनस वन करें तभी तो ये टू ए बचा रहेगा। अगर इस ये जीरो कर देंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, यानी amplitude जीरो, ठीक है। तो amplitude जीरो यानी नोड्स मिल जाएगा और amplitude मैक्सिमम यानी Antinode मिल जाएगा, सिंपल सा। तो एक बार क्या करेंगे, इसको हम लोग वन और माइनस वन का वैल्यू रखेंगे और दूसरे बार कॉस जब जब जीरो या फिर जीरो होता है, जब जब जिस भी जिस भी जिस वैल्यू पे जीरो होता है उस वैल्यू को रखेंगे। सिंपल सा बात है, इसको आपको समझ में रख समझ के रखना है। तो ये मान लीजिए कि ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास ये है। अब इसी चीज़ को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। यही पोजीशन क्या है हमारे पास है, Antinode का पोजीशन। अब कैसे है, कौन कौन सा पोजीशन पे Antinode मिलता है वो तो निकालना पड़ेगा। ये तो हमने बता दिया कि स्ट्रेन जो है वो जीरो हुआ क्योंकि इसको ये तो ये स्ट्रेन मिला, ठीक है। अच्छा सिंपल सा समझिए, ये हमारे पास स्ट्रेन मिला, ठीक है। तो ये स्ट्रेन मिला, तो अब इस चीज़ को क्या कर रहे हैं हम लोग, डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं तो ये तो एक्स के साथ में डिफ्रेंशिएट हो गया, और sine two pi x by lambda is equal to zero ले रहे हैं तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो है और ये हमारे पास है कॉस वाला जो टर्म है ये जीरो है, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो d y by d x is equal to zero हो गया, स्ट्रेन जीरो हो गया। तो स्ट्रेन जीरो का पोजीशन ही हमारे पास Antinode है, क्योंकि Antinode पे मैक्सिमम amplitude होता है, स्ट्रेन तो जीरो होता है, सिंपल। तो यही पोजीशन हो गया। अब इस पोजीशन को जस्टिफाई कैसे करें, मतलब निकालेंगे कैसे कि कौन-कौन सा पोजीशन होता है जहाँ पे Antinode हम लोग को देखने को मिलता है। तो वो तो हम लोगों ने कह, कह तो दिया था कि Antinode ये ये पॉइंट्स होता है जहाँ पे मैक्सिमम amplitude होता है और इतने इतने का दूरी पे होता है। अब उस चीज़ को दिखाना तो पड़ेगा ही, तो दिखाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, amplitude लिखेंगे। उस amplitude को क्या करेंगे, प्लस वन या फिर माइनस वन के बराबर करेंगे, क्योंकि amplitude कॉस का वैल्यू जो है वो जब कॉस का वैल्यू प्लस वन या माइनस वन होगा तभी तो amplitude जो है वो आ, क्या होगा, मैक्सिमम होगा। तो उस कॉस प्लस वन या माइनस वन कब होगा, तो कॉस जीरो क्या होता है, कॉस जीरो वन होता है, फिर फिर cos one eighty minus one होता है, ठीक है, cos one eighty minus one होता है। तो इसी चीज़ को हम लोग अगर आगे बढ़ाएं तो यहाँ पे से वही चीज़ लिखा गया है कि ये कॉस का वैल्यू वन और माइनस वन कब होगा, तो कॉस जीरो रखेंगे, कॉस जीरो रखेंगे तो वन हो जाएगा, फिर कॉस वन एट्टी रखेंगे तो माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आगे अगर वैल्यू रख के देखें थ्री सिक्सटी का, टू सेवेंटी का, ठीक है, तो इसी तरह से आपके पास वैल्यू आते जाएगा, plus one minus one plus one minus one ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ पे कॉस, ये क्या है, cos two pi x by lambda is equal to plus one minus one. तो यहाँ इस, तो ये इक्वेशन हमें क्या देता है कि two pi x by lambda is equal to cos zero कब हो जा, कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन, फिर कॉस वन एट्टी का वैल्यू होता है माइनस वन, फिर इसी तरह टू सेवेंटी वन, ठीक है। तो इसी तरह से आगे बढ़ रहा है। और बढ़ कैसे रहा है, तो अब इस चीज़ पैटर्न को देखेंगे कि कैसे बढ़ रहा है। तो जीरो हुआ एक बार, फिर पाई हुआ, फिर टू पाई हुआ, फिर थ्री पाई हुआ, फिर फोर पाई हुआ, यानी एक एक मल्टीपल में बढ़ रहा है। तो अगर इस इक्वेशन को, एक एक मल्टीपल इक्वेशन को हम लोग क्या करिए, एक इक्वेशन दे दें। इक्वेशन कैसे दे देंगे, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है two pi x by lambda is equal to zero pi, इतना पे कॉस जो है वो हम लोगों को प्लस वन या मैक्सिमम वैल्यू देता है, प्लस वन माइनस वन वगैरह। तो इस चीज़ को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, M two pi x by lambda is equal to M x. अब एम के जगह पे आप पुट करते जाइए zero one two three four, sorry M pi, ठीक है, एम पाई।
एम पाई है ये, ठीक है। तो पाई के जगह पे, अब एम के जगह पे zero one two three put करते जाइए। देखिए जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, जीरो पुट करेंगे तो जीरो हो जाएगा, और फिर वन पुट करेंगे तो पाई हो जाएगा, तो पाई हो गया। फिर टू पुट करेंगे तो टू पाई हो गया, फिर थ्री पुट करेंगे तो थ्री पाई हो गया। मतलब ये वैल्यू हम लोगों को ये फॉर्मूला से यहाँ से मिल जा रहा है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला जस्टिफाइड है, हम लोगों ने लिख लिया। अब क्या करेंगे, यहाँ से x का वैल्यू निकालेंगे। तो x का वैल्यू अगर हम लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं एम लेमदा बाई टू। क्यों कि ये लेमदा ऐसे चाहिए, यहाँ पे इंटू हो जाएगा और नीचे ऊपर का चीज़ नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो एम लेमदा बाई क्या हो गया, टू हो गया। अब ये चीज़ हम लोगों का पोजीशन आ गया, ये हम लोगों के पास क्या आ गया, पोजीशन आ गया। किसका पोजीशन, Antinode का पोजीशन। ये हो गया हमारे पास Antinode का पोजीशन, जहाँ पे एम क्या है, वन जीरो से शुरू होगा, वन टू थ्री फोर आगे बढ़ते रहेगा। तो यहाँ पे अगर हम लोग जीरो रखें तो x is equal to क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। यानी कि ज़ीरो पे हम लोगों के पास ये एक पोजीशन हुआ, और ज़ीरो से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हुआ हमारे पास, lambda by two, lambda by two, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों के पास क्या, कौन सा पोजीशन मिला, लेमदा बाई टू। जीरो से तो स्टार्ट ही होता है, और Antinode मिलेगा किस पे, लेमदा बाई टू पे। फिर दूसरा Antinode किस पे मिलेगा, लेमदा पे। फिर तीसरा Antinode किस पे मिलेगा, थ्री पाई बाई लेमदा पे, ठीक है, थ्री लेमदा बाई टू पे, ठीक है। तो इसी तरह से हम लोगों को जो नोड्स का पोजीशन मिल रहा है वो किस पे मिल रहा है, लेमदा बाई टू पे। For this value of x the intensity या जो amplitude है इस एक्स वैल्यू के लिए इस पोजीशन पे मैक्सिमम होगा। Hence this points refers to represents antinodes. इसीलिए ये जो पॉइंट्स है हमारे पास, ये जो पॉइंट हम लोगों के पास बन रहा है, ये जो पोजीशन मिल रहा है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, Antinode को। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, Antinode को। अब ठीक उसी तरह हम लोग क्या करेंगे, एक बार देखिए, एक बार हम लोगों ने क्या किया, कॉस को मैक्सिमम किया। अब कॉस कॉस वाला जो है वो, क्योंकि ये amplitude है तो amplitude वाला वैल्यू को जो है वो हम लोगों ने क्या किया, एक बार मैक्सिमम किया और एक बार क्या करेंगे, जीरो करेंगे। तो कॉस जीरो कब होगा, कॉस 90 पे जीरो होगा। फिर उसी तरह से आगे बढ़ेंगे उसके मल्टीपल में, ठीक है। तो सेम वही चीज़ हम लोगों ने यहाँ पे किया हुआ है। अगर इस तो सीधा यहाँ पे देखिए क्या कहते हैं, हम लोगों ने क्या किया, कॉस को मिनिमम किया यानी कि जीरो किया, ठीक है। तो कॉस का वैल्यू जीरो कब कब होता है, तो कॉस का वैल्यू 90 पे जीरो होता है, पाई बाई टू, फिर थ्री पाई बाई टू पे होता है, फिर फाइव पाई बाई टू पे, फिर आ, ये हमारे पास ये आ, किसका है, कॉस का मिनिमम वैल्यू के लिए, ठीक है। तो कॉस का जितना जितना पे मिनिमम वैल्यू होता है उतना हम लोगों ने लिखा। फिर ठीक उसी तरह से हम लोगों ने क्या किया, फार्मूला बनाया। अब ये जिस ये जिस फार्मूला पे बैठ रहा है उसको हम लोगों ने ऐसे बना दिया, two m plus one pi by two, two m plus one pi by two. अब इस चीज़ को एम की जगह पे अगर हम लोग जीरो रख दें, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये पाई बाई टू हो जाएगा। एम के जगह पे वन रख दें तो two plus one three, three pi by two हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर एम के जगह पे टू रखें तो टू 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 जा फोर प्लस वन फाइव और फाइव बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से ये फॉर्मूला हम लोग को मिल गया। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम लोग कुछ नहीं करना है, एक्स निकालना है। तो एक्स का वैल्यू यहाँ से निकालेंगे, ये वाला चीज़ चला जाएगा ऊपर और ये चीज़ आ जाएगा नीचे, ठीक है।
तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, पाई बाई फोर हो जाएगा, पाई बाई फोर हो जाएगा यहाँ पे। तो, तो देखिए लेमदा हो जाएगा, लेमदा हो चुका है इधर, और पाई से पाई कट गया, ये पाई से पाई यहाँ से कट जाता है, ठीक है, पाई से पाई यहाँ पे कट चुका है, तो ये टू एम प्लस वन रहेगा ही, लेमदा चला गया इधर, तो ये हो गया इसके साथ मल्टीप्लाई, और टू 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 जा फोर, ठीक है। तो ये आ चुका है हमारे पास एक्स का वैल्यू, ठीक है। तो इसी पोजीशन पे हम लोगों को क्या दिखता है, Antinode दिखता है। For this value of x amplitude of the resultant wave is zero. ये जो वैल्यू होता है हमारे पास, ये जो एक्स का वैल्यू है, इस एक्स के वैल्यू पे जो रिजल्टेंट वेव का जो आ, क्या है, रिजल्टेंट वेव का जो amplitude है वो ज़ीरो होता है इस पोजीशन पे, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये ये जो पोजीशन है, जो पॉइंट्स है, ये हम लोगों को नोड्स वाला पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। अब इससे हम लोग जो जितना चीज़ अभी तक लिखे हैं उसके हिसाब से ये यहाँ तक एक पार्ट जो है वो आपका कंप्लीट होता है। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए सिर्फ Stationary wave का इक्वेशन लिखने के लिए, उसके बाद नोड्स और Antinode का जो पोजीशन है वो देखने के लिए कौन कौन सा पोजीशन पे नोड्स और Antinode हम लोगों को मिलता है, मैक्सिमम amplitude या मिनिमम amplitude वगैरह, जो भी चीज़ का टर्म आपको लिख के दे, तो यहाँ तक हो जाता है। उसके बाद आपको बस ये लिख के जो ख़त्म करना है, लिखना क्या है, जो प्रॉपर्टीज़ था उसमें जो हम लोगों ने देखा था, या फिर इसमें हम लोग जो देख रहे हैं इक्वेशन एट एंड नाइन से हम लोग को जो चीज़ मिला, जो अभी अभी हम लोगों ने दो तीन इक्वेशन निकाला हुआ है, उस इक्वेशन से हम लोग को क्या क्या देखने को मिला कि Antinode और नोड्स जो है वो बराबर की दूरी पे होता है और लेमदा बाई टू से जो है वो अलग अलग होता है, दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, लेमदा बाई टू होता है, ठीक है, दोनों बराबर दूरी पे होता है। Free end of a stretch string correspond to an antinode. Free end मतलब कि ये जो छोर होता है स्ट्रेच स्ट्रिंग का जो छोर है, एंड है, वो नोड्स के तरह, सॉरी Antinode के तरह बिहेव करता है, मतलब कि Antinode को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे जो उसका एंड होता है, जो उसका छोर है, ख़त्म ख़त्म जो जहाँ पे वो हो रहा है, जो रस्सी है जो ख़त्म जहाँ पे हो रहा है, वो क्या है, उसका Antinode है। ये चीज़ हो चुका है। दूसरा है दो consecutive antinode, there is a node and vice versa, यानी दो anti nodes, anti nodes anti nodes के बीच में एक नोड होगा या फिर दो नोड्स के बीच में एक Antinode होगा, ये चीज़ कह रहा है, ठीक है। उसके बाद डिस्टेंस क्या है, नोड्स और Antinode के बीच का डिस्टेंस है हमारे पास लेमदा बाई फोर, ठीक है, और Antinode और Antinode के बीच के डिस्टेंस है लेमदा बाई टू, और नोड्स और नोड्स के बीच के डिस्टेंस है लेमदा बाई टू। ये तो हम लोगों ने प्रॉपर्टीज़ में पढ़ा हुआ है, इस चीज़ को आपको लिख देना है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सारा चीज़ जो इंपॉर्टेंट है पॉइंट वो लिख दिया गया है। तो ये हमारे पास एक पार्ट आ चुका है नोड्स Antinode तक का। अब हम लोग क्या देखेंगे, देखिए जो हम लोगों ने कर लिया है, जो हम लोगों ने कर लिया है नोड्स Antinode ये सारा चीज़, तो यहाँ तक तो आपका क्लास ट्वेल्व तक मान के चलिए ये बेसिक था लगभग, जो है वो सारा चीज़ क्लियर हुआ। अगर हम लोग पोजीशन को छोड़ के अब टाइम पे ध्यान दें, अगर टाइम पे देखें कि ये जो जो हम लोगों ने नोट्स या Antinode ये सारा चीज़ देखा, तो ये तो पोजीशन था कि इस पोजीशन पे या इस पॉइंट पे हम लोगों को ऐसा जो है कुछ मिल रहा है। अब हम लोग देख लेते हैं टाइम के रिस्पेक्ट में। टाइम के रिस्पेक्ट में देखेंगे कि क्या सब हम लोगों को मतलब कैसा जो है वो किस इंस्टेंट पे कैसा इक्वेशन हम लोगों को देखने को मिल रहा है। ये जो पोजीशन, ये जो हम लोगों ने देखा वो तो हम लोगों ने देखा एक्स में, ठीक है, कि इत, एक्स के इतने वैल्यू पे amplitude जो है वो रिजल्टेंट वेव का ज़ीरो है और इसी वजह से हम लोग इस पॉइंट को कंसीडर कर सकते हैं नोट्स के जैसा। फिर ऊपर में भी हम लोगों ने ऐसे ही देखा कि इस एक्स के पोजीशन पे इंटेंसिटी या फिर amplitude रिजल्टेंट वेव का मैक्सिमम है और इसीलिए जो इसका जो ये जो पॉइंट्स है उसको हम लोग Antinode बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये तो एक्स का बात हो गया, मतलब कि पोजीशन के बात या डिस्टेंस के बात हो गया। अब हम लोग करेंगे टाइम का बात, किस टाइम पे कैसा है, किस टाइम पे पार्टिकल कहाँ है या फिर कैसा है, कैसा रहता है। तो टाइम कंसीडर करेंगे सेम उसी तरह से। एक बार क्या करेंगे, इसको जीरो करेंगे और इसको क्या करेंगे, जो कॉस वाला है मतलब कि amplitude है उसको क्या होगा, मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू पे रखेंगे, ठीक है। Sine d y by d x क्या हो जाएगा, d y by d x zero हो जाएगा, यानी स्ट्रेन जीरो हो चुका है, ठीक है, स्ट्रेन जीरो हो चुका है। बस वही चीज़ इक्वेशन को लिखेंगे और साइन जीरो जीरो कब होता है, तो जीरो पे होता है, फिर वन एटी पे होगा, थ्री सिक्सटी पे होगा, फिर यहाँ पे वही चीज़ आगे बढ़ेगा, बस मल्टीप्लाई करते जाइए और कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करना है, यहाँ पे इस चीज़ को फॉर्मूला बनाइए, फॉर्मूला एम एक्स बन गया, जैसे कॉस के लिए बना हुआ था वैसे वैसे ही बन रहा है। अब देखिए साइन इसके तरह और कॉस इस, बस उसके उल्टा कॉस है, तो यहाँ पे जो वैल्यू रखा गया है बस उसी के उल्टा ऐसे रखा गया है। तो ये वैल्यू बन चुका है एम एक्स, तो एम, एम के जगह जीरो वन टू थ्री रखिए, ये वाला चीज़ हम लोगों को मिलते जाएगा। फिर इसके जगह पे वहाँ पे एक्स निकाले हुए थे, तो इसके जगह पे हम लोग क्या करेंगे, टी निकालेंगे, और टी निकालेंगे तो हम लोगों को बस याद रखना पड़ेगा कि ये जो वी वाई लेमदा है वो न्यू है और ये सब मिला के ओमेगा टी हो जाता है। तो ये जो लेमदा बाई वी हमारे पास हो जाएगा, वी वाई लेमदा, वो क्या है, फ्रीक्वेंसी है। वी वाई लेमदा को हम लोगों ने क्या कहा, वी वाई लेमदा को हम लोगों ने क्या कहा था, फ्रीक्वेंसी। और फ्रीक्वेंसी क्या होता है, रेसिप्रोकल ऑफ टाइम, यानी कि टाइम का उल्टा फ्रीक्वेंसी। तो इसके जगह पे हम लोग क्या कर सकते हैं, वन बाई टी लिख सकते हैं। तो वन बाई टी हम लोग इसके जगह पे थापेंगे तो हमारे पास ये वाला चीज़ ऐसा इक्वेशन बन जाएगा, टी, टी बराबर टी बराबर T is equal to M lambda by two pi के जगह पे एम टी बाई टू हो जाएगा, क्योंकि हम लोगों को पता है, बस वही चीज़ पुट किए हैं, लेमदा बाई बी इसको उल्टा कर दिया गया है वन बाई टी के, तो टी हो जाएगा, ठीक है। सेम चीज़ है, वहाँ सब कुछ लिखा हुआ है, आपको कोई दिक्कत नहीं करना है, बस यहाँ पे one zero one two three रखते जाइए, हम लोगों को मिलते जाएगा। तो इस इंस्टेंट पे हम लोगों ने देखा, क्या देखा, तो at this instant each particle of medium passes its mean position twice in each period. मतलब एक टाइम पीरियड पे क्या बोल रहा है, एक टाइम पीरियड पे particle of the medium passes its mean position या इक्विलिब्रियम पोजीशन ट्वाइस, यानी अपना मीन पोजीशन को, अपने मीन पोजीशन को, जो पार्टिकल का फिक्स पॉइंट था, जो पोजीशन था, उसको एक टाइम पीरियड में दो बार क्या करता है वो? पास करता है। एक टाइम पीरियड में कितने बार पास करता है? दो बार पास करता है, ठीक है। ऐसे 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 होता है ना, तो अपने जो उसका जो मीन पोजीशन है, उस मीन पोजीशन को वो पार्टिकल जो है वो अपने मीन पोजीशन को एक टाइम पीरियड में, यानी एक टाइम पीरियड में, एक टी में क्या कितने बार पास करता है? दो बार पास करता है। सिंपल, क्लियर। फिर ठीक उसी तरह अब इसको क्या करेंगे, ज़ीरो करेंगे, ठीक है। इसको मैक्सिमम लेंगे, इसको ज़ीरो करेंगे, एक बार उसको कर दिए, एक बार इसको कर दिए, सेक उसी तरह से आगे बढ़ाना है, फॉर्मूला बनेगा, फॉर्मूला बनेगा, वैसे उसी तरह से ये वाला आ जाएगा। और इसमें क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है कि at this instant the intensity या amplitude of the given particle medium is maximum. इस टाइम पे, इस टाइम पे उस पोजीशन पे था, उस पोजीशन पे मैक्सिमम था, तो उसको हम लोगों ने क्या कहा था, Antinode कहा था। इस पोज-, इस टाइम पे मैक्सिमम है, ठीक है, इस टाइम पे मैक्सिमम है किस, क्या amplitude पार्टिकल का। और वेलोसिटी क्या है, ज़ीरो है। वेलोसिटी क्या है, ज़ीरो है। इस पैटर्न को, यहाँ पे जो पैटर्न बन रहा है वो stationary है, ये this pattern is stationary at that instant. इस इंस्टेंट पे, इस सन में जो stationary, जो पैटर्न बनता है waves का, वो stationary है, इसीलिए इस पॉइंट को stationary इंस्टेंट, और इसी कारण से ये सारा चीज़ stationary waves कहलाता है। तो ये सारा चीज़ क्लियर हो गया, क्लियर हो गया होगा ऐसा उम्मीद करते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, आप लोग अगर पुट करते जाइएगा, फॉर्मूला देखते रहिएगा, तो सारा कुछ आपका क्लियर होते जाएगा आगे। आप लोगों का जो क्लास ट्वेल्थ में हुआ था सेम चीज़ वही लिखा हुआ है, two A cos K X sine omega T, जो हम लोगों ने पढ़ा हुआ था stationary wave का equation, two A cos K X जो है वो amplitude देता है, फिर वो amplitude मैक्सिमम कीजिएगा, फिर उसका पोजीशन निकालिएगा तो हमको लोग Antinode मिलेगा। फिर कॉस का जो मिनिमम वैल्यू होता है यानी जीरो कौन कौन से वैल्यू पे होता है उसको रखिए, उसके बाद हम लोगों को वो कौन सा पोजीशन देगा, नोड्स का पोजीशन देगा। वही चीज़ करना है और कुछ नहीं करना है। फिर थोड़ा सा आगे बढ़ाइएगा क्योंकि बीएससी है तो ट्वेल्थ लेवल पे है नहीं, तो थोड़ा डिटेल में लिखना पड़ेगा, उस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। सारा चीज़ क्लियर हो गया होगा। अब हमारे पास जो दूसरा केस है कि एंड फिक्स एंड कर देंगे तब क्या होगा, रस्सी को खुला नहीं छोड़ के, एंड को खुला नहीं छोड़ के, मूव करने के लायक नहीं छोड़ के फिक्स कर देंगे, तब कैसा इक्वेशन या फिर Antinode नोड्स ये सारा चीज़ कैसे कैसे देखने को मिलेगा, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी पहले ही लंबा हो चुका है। तो उम्मीद है आप लोगों को ये समझ में आया हो, अगर नहीं भी आया हो तो Telegram group खुला हुआ है, वहाँ पे जाके आप जो है वो पूछ सकते हैं कोई इक्वेशन समझ में अगर नहीं आया होगा तो कि कैसे लिखा गया है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।